हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ हमारे क्लास 11 की SNAPSHOTS बुक की chapter 1 the summer of the beautiful white horse की डिटेल समरी डील करूंगा। इस स्टोरी के ऑथर है मिस्टर विलियम सारोयान। इस स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले इस स्टोरी के कैरेक्टर्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला कैरेक्टर है अरम, जो कि एक 9 साल का लड़का होता है। दूसरा है मुराद, जो कि 13 साल का लड़का होता है। मुराद अरम का चचेरा भाई होता है और मुराद को अरम के अलावा सभी लोग पागल कहते थे। तीसरा है खोसरोव। खोसरोव अरम के अंकल होते हैं और ये भी पागल ही होते हैं। चौथा जॉन बायरो। जॉन बायरो एक किसान है और जिस घोड़े को मुराद चुराता है उस घोड़े का मालिक जॉन बायरो ही होता है। पांचवा अरम्स मदर। अरम्स मदर एक हाउस वाइफ है। छठा है अरक, जो खोसरोव अंकल का बेटा होता है। तो चलिए स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपको करना क्या है, नीचे दिए गए like button पर क्लिक करके वीडियो को लाइक करना है, जैसा कि मैं कर रहा हूँ। रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है और पास बने बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना है। याद रखिए, जैसे ही आप बेल आइकन को, अ, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करेंगे उसी पल आप हमारे फैमिली का एक हिस्सा बन जाएंगे, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन बात है। तो चलिए स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। स्टोरी के स्टार्टिंग में अरम अपने कमरे में सो रहा होता है। तभी अचानक मुराद आता है और अरम को खिड़की के बाहर से आवाज़ लगाने लगता है। तभी अरम हमें बताते हैं कि मैं झटपट अपने बेड से उठ, उठा और खिड़की के बाहर देखने लगा। वह देखता है कि उसका चचेरा भाई मुराद एक सुंदर सफ़ेद घोड़ा में बैठा हुआ था। पहली बार में तो अरम को अपने आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। उसे लगता है कि वह कोई सपना देख रहा है, पर धीरे-धीरे उसे विश्वास हो जाता है कि एक्चुअल में वह घोड़ा था। तभी बाहर से मुराद बोलता है, तुम सपना नहीं देख रहे हो, यह एक असली घोड़ा है। यदि तुम्हें इस पर सवारी करनी है तो जल्दी से बाहर आ जाओ। अरम तभी हमें बताते हैं कि घोड़े की सवारी करना उनका हमेशा से सपना रहा है। फिर ये भी हमें बताते हैं कि वो बहुत ज़्यादा गरीब थे। सिर्फ वो ही नहीं, उनका पूरा गांव गरीब था। वो गैरोग्लेनियन फैमिली से बिलोंग करते थे और तो और वे इतने गरीब थे कि उन्हें ये भी समझ नहीं आता था कि वो अपने पेट भरने के लिए भी पैसों का इंतज़ाम कैसे करते थे। फिर अरम हमें बताते हैं कि एक टाइम पे उनकी फैमिली बहुत अमीर हुआ करती थी और उनकी फैमिली ऑनेस्टी के लिए बहुत फेमस थी। वो कभी भी इस दुनिया में किसी का भी फ़ायदा नहीं उठाते थे, चोरी तो बहुत दूर की बात थी।
अरम उस घोड़ा को देखते ही समझ गया कि ये घोड़ा मुराद का तो नहीं है और ये उसे यह भी विश्वास है कि इस घोड़े को मुराद खरीद तो नहीं सकता है, इसने पक्का उसे चुराया ही होगा। पर फिर एकदम से वह सोचते हैं कि वो गैरोगलेनियन फैमिली से बिलोंग करते हैं और इस फैमिली का कोई भी सदस्य चोर नहीं हो सकता है। इस कारण से अरम बहुत ही कंफ्यूजन में थे। एक तरफ उन्हें खुशी हो रही थी और दूसरी तरफ डर भी लग रहा था। पर फिर एकदम से अरम मुराद से पूछते हैं कि उसने इस घोड़े को चुराया है। तभी मुराद कहते हैं कि अगर तुम्हें घोड़े की सवारी करनी है तो जल्दी से बाहर आ जाओ। ये जवाब सुनकर अरम को पक्का यकीन हो जाता है कि उसने इस घोड़े को चुराया है, पर क्योंकि अरम को भी घोड़े की सवारी करनी है तो वह कहता है कि इस घोड़े को सिर्फ सवारी के लिए चुराना चोरी नहीं कहलाती है। हाँ, ये चोरी तब कहलाती जब हम घोड़े को बेचकर कुछ पैसे कमा लेते हैं। तभी तुरंत अरम तैयार हो जाते हैं और घोड़े पर मुराद के पीछे बैठकर सवारी के लिए निकल जाते हैं। तभी अरम हमें बताते हैं कि हर फैमिली में कोई ना कोई सदस्य पागल जरूर होता है, जिस तरह हमारे ट्राइब में मुराद है। इससे पहले हमारे अंकल खोसरोब हुआ करते थे, जो बहुत ढीले ढाले व्यक्ति थे। वे स्वभाव के भयानक इरिटेबल पर्सन थे, उनमें जरा भी पेशेंस नहीं थी। वे किसी को भी यह कहकर चुप कर देते थे, कोई बात नहीं, इस पर ध्यान मत दो। वह हमेशा यही बात बोलते थे, सामने वाला चाहे कुछ भी बातें कर रहा हो। एक बार उनका बेटा अरक दौड़कर नाई की दुकान पर गया, जहां उसके पिता खोसरोब अपनी मूछें ठीक करवा रहे थे, यह बताने के लिए कि उनके घर में आग लग गई है। तभी खोसरोब अंकल कहते हैं कि कोई बात नहीं, इस पर ध्यान मत दो। फिर नाई वाला बोलता है, अरे भाई तुम्हारे घर में आग लगी है। तो वो उन्हें भी यह दहाड़ कर चुप कर देते कि कोई बात नहीं, इससे कोई नुकसान नहीं होगा, इस पर ध्यान मत दो। <clears throat> फिर अरम हमें बताते हैं कि मुराद के पिता जो कि जिन जिनका नाम जोरब है, जो बहुत प्रैक्टिकल इंसान थे, मुराद को उनके अंकल खोसरोव का सक्सेसर माना जाता है। फिर वो दो लाइन कहते हैं, <clears throat> A man could be the father of his son's flesh, but that did not mean that he was also the father of his spirit. इसका मतलब है कि उनके ट्राइब में अगर कोई किसी का बेटा है तो ज़रूरी नहीं है कि उसकी आत्मा भी उनकी जैसी ही हो। और वो इसके आगे हमें बताते हैं कि उनके ट्राइब में बहुत ही अजीब अजीब लोग थे, कुछ पागल लोग और कुछ ऐसे लोग जो सिर्फ खाने के लिए ही जीते थे।
फिर अरम हमें बताते हैं कि उनका घर शहर के एक कोने में था जिसका नाम वेलनट एवेन्यू था। हमारे घर के पीछे वाइन यार्ड्स यानी अंगूर के बगीचे और चार्ट्स यानी केलों के बगीचे, इरिगेशन डिचेज यानी खेतों के सिंचाई के लिए बनाए गए गड्ढे और कंट्री रोड्स यानी कच्ची सड़क थी। हम लोग घोड़े पर वेलनट एवेन्यू से तीन मिनट के अंदर ऑलिव एवेन्यू पहुंच गए। तभी फिर मुराद मुझसे उतरने को कहता है, मैं अकेला ही सवारी करना चाहता हूँ, पर अरम कहते हैं, मैं तभी उतरूंगा जब तुम मुझे भी अकेले सवारी करने दोगे। तब मुराद कहता है कि यह तो घोड़े के ऊपर है। तब अरम कहता है, घोड़ा अवश्य मुझे सवारी करने देगा। और फिर अरम उतर जाता है। तभी मुराद ने घोड़े को जोर से किक करता है और कहता है, वजीरे दौड़ो। घोड़ा अपने दो पैरों पर खड़ा होकर के हिनहिनाता है और बहुत तेजी से दौड़ पड़ता है। घोड़ा सूखी घास की मैदानों में दौड़ते हुए इरिगेशन डिचेस से होता हुआ पाँच मिनट बाद वापस आ, आ जाता है। अब मेरी बारी, अरम बोले। फिर घोड़े अरम घोड़े पर बैठ जाता है। एक बार तो उसे बहुत डर लगा। अरम ने भी जोर से किक मारी। एक बार फिर घोड़ा अपने दो पैरों पर खड़ा होकर के हिनहिनाया और तेजी से दौड़ पड़ा। इस बार घोड़े घोड़ा सूखी घास की मैदानों को छोड़कर डिकरन हेलेबियन की वाइन यार्ड्स की तरफ चला जाता है और इतनी तेजी से दौड़ता है कि वह अरम को अपने पीठ से गिरा देता है। फिर मुराद दौड़ता हुआ पीछे से आता है और चिल्लाता है कि मुझे तुम्हारी फिक्र नहीं है, जल्दी से उस घोड़े को पकड़ो। फिर अरम मुराद से पूछते हैं, जब घोड़ा आधा घंटा बाद पकड़ा जाता है तब अरम बोलते हैं कि अब तो सुबह होने वाली है, अब इसे कहाँ छिपाना है। तो मुराद कहता है, एक ऐसी जगह है जहाँ पर मैं इस घोड़े को छुपा सकता हूँ। तभी मुराद घोड़े को खाली पड़ी वाइन यार्ड, जो कि एक फेतवा जियान नाम का फार्मर का था, वहाँ उसे कुछ खाने के लिए भी देते हैं, कुछ ओट्स और ड्राई अल्फा अल्फा खाने को देते हैं, वहाँ उसे छिपा देते हैं। फिर दोनों ब्रेकफास्ट के लिए अपने घर चले जाते हैं। उस शाम जॉन बायरो मीलों दूर पैदल चलकर अरम के घर आए थे। उस समय खुसरो अंकल भी कॉफ़ी और तथा सिगरेट पीने आए थे। अरम की माँ उन्हें भी कॉफ़ी और सिगरेट लाकर देती है। फिर जॉन बायरो दुखी होकर कहता है कि उसका एक घोड़ा महीनों पहले चोरी हो गया था।
एक घोड़े के बिना अब मेरी घोड़ा गाड़ी का क्या काम? मेरा चाचा खुसरो का चिढ़ जाते हैं और बोलते हैं, कोई बात नहीं, इस तरफ ध्यान मत दो। फिर बोलता है, फिर अरम जॉन बायरो बोलते हैं कि वह घोड़ा सिक्सटी डॉलर्स का था। फिर मेरे चाचा खुसरो चिढ़ जाते हैं और कहते हैं, पैसों पर तो मैं थूकता हूँ। वह जॉन बायरो गुस्सा जाता है और खड़ा होकर के घर के बाहर निकल जाता है। फिर माँ ने समझाया कि उनका बात, उनका दिल बहुत ही विनम्र है, उनकी बातों को बुरा मत मानिए। तभी फिर अरम दौड़ करके मुराद के घर जाता है। वहाँ अरम किसी पंछी के पैर में मरहम पट्टी कर रहा था। फिर अरम वहाँ पहुँचता है और कहता है कि तुमने इस घोड़े को एक महीने से चुरा कर रखा है और घुड़सवारी कर रहा है। मुराद कहता है, नहीं, क्या तुम सच बोल रहे हो? फिर से मुराद कहता है, नहीं, यदि हमसे कोई पूछे तो हमें यही जवाब देना है कि हमने आज सुबह से ही घुड़सवारी करना शुरू किया है। यह घोड़ा उस किसान जॉन बायरो का है जो मेरे घर आया था। अरम कहते हैं, तुम इस घोड़े को तब तक वापस नहीं करोगे जब तक मैं घुड़सवारी करना पूरी तरह से सीख न लूँ। फिर मुराद कहता है, तुम्हें तो घुड़सवारी सीखने में एक साल लग जाएंगे। अरम कहता है, तो क्या हुआ, हम एक साल के लिए इस घोड़े को रख लेंगे। फिर मुराद कहता है, नहीं, क्या तुम गैरोगलेनियन फैमिली के सदस्य को चोर बनाना चाहते हो? तब अरम पूछता है कि हम तब हम इस घोड़े को कब वापस करेंगे? मुराद कहता है, यही कुछ छः महीनों के अंदर। फिर अरम हमें बताते हैं कि दो तीन सप्ताह के बाद जब हम घोड़े पर सवारी करके उसे छिपाने जा रहे थे, तब रास्ते में जॉन बायरो मिलता है। तभी मुराद कहता है, तुम रुको, मैं इस किसान से बात करता हूँ, मुझे किसानों से अच्छी समझ है। मुराद कहता है, गुड मॉर्निंग जॉन बायरो। तभी जॉन बायरो घोड़े को गौर से देखता है और कहता है, गुड मॉर्निंग। जॉन बायरो पूछता है, क्या मैं इस घोड़े के मुंह देख सकता हूँ? मुराद कहता है, क्यों नहीं, देख लीजिए। तभी जॉन बायरो बोल दे, मुंह देखकर बोलते हैं, यह तो एकदम वही घोड़ा है जो मेरा घोड़ा था। तो फिर जॉन बायरो बोलते हैं, यदि मैं तुम्हारे माता पिता को नहीं जानता तो मैं कसम खाकर कह सकता हूँ कि यह घोड़ा मेरा है। तभी जॉन बायरो और मुराद वहाँ से चले जाते हैं। फिर दोनों यह निश्चय करते हैं कि चलो इस घोड़े को असली मालिक के पास छोड़ आते हैं। फिर दोनों जॉन बायरो को के वाइन यार्ड्स में छोड़कर वापस आ जाते हैं। अगली सुबह जॉन बायरो अपने घोड़ा गाड़ी से मेरे घर आते हैं और मेरी माँ को यह खुशखबरी सुनाते हैं कि मेरा घोड़ा जो चुरा लिया गया था फिर वापस से मिल गया है। मुझे नहीं समझ आ रहा है कि किस पर विचार करूं, घोड़ा पहले से ज़्यादा ताकतवर और स्वभाव से भी बेहतर हो गया है।
मैं परमात्मा का आभारी हूँ। मेरे चाचा खुसरो चिढ़ जाते हैं और कहते हैं, दहाड़ते हुए कहते हैं कि घोड़ा मिल गया ना, अब इस तरफ ध्यान मत दो। और यहाँ पर story खत्म हो जाता है। तो भाइयों, अगर आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे channel को सब्सक्राइब करें, लाइक, कमेंट्स और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।